सर, ये मैंने नौकरी दोबारा से नौकरी लगी। मैंने अच्छी खासी नौकरी करी कंप्लीट, लेकिन मेरे को।
देखिए, करोड़ों लोगों की आस्था है कि जहां रामलला पैदा हुए वहां पर जो स्थान है उसको भव्यता मिले। मंदिर तो वहां है और लंबे समय से लोग उस पर राजनीति कर रहे हैं। जहां तक आप मूर्ति की बात कर रहे हैं तो अयोध्या का सर्वांगीण विकास कैसे हो, उसके लिए हमारी सरकार लगातार लगातार प्रयासरत है और जो सरकार हमारी बेहतर से बेहतर अयोध्या, मथुरा, काशी के लिए कर सकती है वो हम लोग अपना काम कर रहे हैं। और हमारा मकसद है कि अयोध्या का सर्वांगीण विकास हो, जहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट वहाँ आएँ और अयोध्या के जो आसपास के ज़िले हैं वहाँ के जो नौजवान हैं उनको रोज़गार मिले। इसके पीछे मकसद यही है और इसलिए दीपोत्सव का भी कार्यक्रम हम लोग करते हैं कि जो हमारी पुरानी परंपराएं हैं, बीच में उनमें गैप हो गया था, तो अब जब लंका दहन के बाद, लंका पर विजय प्राप्त करने के बाद भगवान राम जब अयोध्या आए थे तो दीप जलाकर उनका स्वागत किया गया था, उनका अभिनंदन किया गया था। तो उसी आयोजन को हम लगातार बढ़ा रहे हैं। पिछली बार दिवाली मनाई थी हमने, वहाँ इस बार और भव्य दिवाली मना रहे हैं। तो इसके पीछे मोटिव और मकसद इतना ही है कि वहाँ का सर्वांगीण विकास हो। जहाँ तक मंदिर की बात है तो मंदिर के प्रति करोड़ों की आस्था है और वहाँ उस स्थान को भव्यता मिले, क्योंकि पाँच सौ साल पहले विदेशी आताताई आए, उन्होंने हमारी संस्कृति को नष्ट करने का प्रयास किया और अब इलाहाबाद हाईकोर्ट का फैसला आ चुका है, उसमें स्पष्ट है कि वहाँ मंदिर था, यानी कि रामलला का मंदिर था और उसको भूगर्भीय सर्वे में भी साबित हुआ है। तो तमाम तथ्य यह कह रहे हैं, चिल्ला चिल्ला कर कह रहे हैं कि वहाँ पर मंदिर था। तो आस्था है लोगों की, अब उस स्थान पर मंदिर बनना चाहिए। उसके लिए जो भी रास्ता है वो मुझे लगता है, मैं उम्मीद करता हूँ कि रास्ता निकलेगा।
मामला कोर्ट में चला, लेकिन साधु संत लगातार बैठक कर कर सरकार।
साधु संतों का अधिकार है, राम भक्तों का अधिकार है और करोड़ों लोग हैं, देश में भी हैं, विदेशों में भी हैं, वो चाहते हैं कि वहाँ पर भव्य मंदिर बने। आखिरकार कब तक आप उसको टाल मटोल करते रहें?